नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरा चैनल पे। मैं हूं आपका दोस्त मिथिलेश कुमार। आज हम लोग जानेंगे मोबाइल के चार बड़े शॉर्टिंग के कारण, जो mobile capacitor, diode, IC, water damage जो होता है, वो सब के बारे में डिटेल से हम लोग एक एक करके जानेंगे। तो आइए हम लोग सबसे पहले जानते हैं, पहला जो हम लोग का मोबाइल में जो शॉर्ट होता है वो कैपेसिटर। <clears throat> कैपेसिटर यदि शॉर्ट हो तो उसके कारण मोबाइल में शॉर्टिंग बनती है। तो पहला जो है कैपा कैपेसिटर जो है वो कैपेसिटर जो पीसीबी में जो लगी हुई होती है वो इस तरह से एक सिरा प्लस के लाइन में और दूसरा माइनस में जुड़ी हुई होती है और एक माइनस में। इसमें से यदि एक इंटरनली यदि शॉर्ट हो जाता है तो वो क्या करता है, वो माइनस फिर वो प्लस में जाके शॉर्ट हो जाती है। तो इसमें हम लोग का आगे जितने भी कैपेसिटर है वो भी इंटरनली शॉर्ट बताते हैं। जो भी लगे हुए रहेंगे पैरेलल में उस, उसी लाइन में वो सारे शॉर्ट बताते हैं। पैरेलल यदि ये एक प्लस से है एक माइनस में है, यानी वो पैरेलल में जुड़ा हुआ है, तो इसका एक सिरा यदि शॉर्ट हो जाता है तो वो पूरी लाइन को शॉर्ट कर देता है। पूरी लाइन को शॉर्ट कर देगा तो कैपेसिटर पूरी लाइन को <clears throat> शॉर्ट कर देने से दोनों लाइन में बीप मिलेगा। हमको इधर से भी जब मल्टीमीटर में चेक करेंगे तो इधर भी हम लोग को बीप साउंड मिलेगा और इधर से भी हम लोग को बीप साउंड मिलेगा। प्लस की लाइन में भी बीप मिलेगा और माइनस की लाइन में भी हम लोग को बीप मिलेगा। उसके <clears throat> मोबाइल पीसीबी को, ये हम लोग का मोबाइल का पीसीबी है, इसमें हम लोग मल्टीमीटर को बजर के रेंज में सेट करते हैं क्वांटिटी में, और हम लोग इसमें चेक करेंगे कि कैसे चेक करते हैं। तो दोनों को इसमें किए, देख रहे हैं बीप की आवाज़ आ रहा है, तो हम लोग का ये, ये माइनस है और ये प्लस है। तो हम लोग कैपेसिटर को चेक करते हैं कि कौन माइनस है। देखिए ये बीप कर रहा है, यानी ये माइनस से जुड़ा हुआ है। और, और एक चेक करते हैं, देखिए ये प्लस में जुड़ा हुआ है। यदि इसमें से एक शॉर्ट हो जाता है तो हम लोग का ये दोनों तरफ से ये हम लोग का बीप करेगा। ये देखिए ये माइनस में है और ये भी बैट ये डायरेक्ट हम लोग का बैटरी से कनेक्टेड है। देखिए बीप कर रहा है, जो भी बैट डायरेक्ट हम लोग का बैटरी का कनेक्शन है। देखिए एक दूसरा पीसीबी में एक दिखाते हैं बैटरी के कनेक्शन के साथ जो जुड़ा हुआ है। देखिए ये बैटरी का ये माइनस है और ये प्लस है, तो माइनस के साथ चेक करते हैं इसको। देखिए बीप का साउंड आ रहा है। प्लस के साथ करते हैं तो ये प्लस बीप आवाज़ आ रहा है। इसमें से यदि एक भी कैपेसिटर को हम लोग यदि इसमें शॉर्ट कर देंगे तो इसके पैरेलल में जितने भी लगे हुए कैपेसिटर है वो सारा को शॉर्ट कर देगा। तो फिर हमको एक को शॉर्ट किलर से हम लोग को फिर पता करना होगा कौन सा शॉर्ट है, फिर उसको रिमूव करना है, फिर उसी कैपेसिटर को उसी उतने वैल्यू का कैपेसिटर को हम लोग को लगाना होता है जिसमें हम लोग का इंटरनली कुछ भी डैमेज ना हो। दूसरा जो है डायोड, यदि पैरेलल में लगा हुआ डायोड शॉर्ट हो जाता है तो वह भी पूरी लाइन को शॉर्ट कर देगा। ये डायोड का हम लोग का एक सिरा है, डायोड का सिंबल इस तरह से होता है। ये हम लोग का एक दूस, दूसरा सिरा जो माइनस में है। यदि ये इंटरनली यदि इस तरह से शॉर्ट हो जाता है तो भी वो जितने भी डायोड है उसके पैरेलल में लगे हुए वो सारा ही उसको शॉर्ट कर देगा, इंटरनली यदि ये शॉर्ट हो जाता है तो। ये हम लोग का ये माइनस प्लस, देखिए यहाँ पे एक डायोड लगा हुआ है, ये ये देखिए माइनस के साथ ये बीप कर रहा है, ये इसका माइनस है और ये आपका प्लस है। यदि ये डायोड इंटरनली यदि शॉर्ट हो जाएगा तो इसके समांतर में जितने भी लगे हुए डायोड है, वो सारा को शॉर्ट कर देगा। ये डायोड यदि हम लोग का शॉर्ट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए, हम लोग का जो ये मेन आईसी है, यहाँ पे जो आईसी है, यहाँ पे जितने सारे आईसी हैं, इसमें जितने सारे कैपेसिटर हैं, ये यदि एक भी शॉर्ट है तो ये हम लोग का जितने भी इसके सामने आमने सामने जितने भी कैपेसिटर है, ये सारा को शॉर्ट कर देगा। और आईसी के सामने जितने भी कैपेसिटर जो लगे होते हैं, वो पैरेलल में लगे हुए होते हैं। तीसरा जो कारण होता है, वो होता है आईसी। आईसी में हम लोग का छोटा छोटा बॉल्स रहते हैं। ये यदि हम लोग का इंटरनली यदि ये शॉर्ट हो जाते हैं ग्राउंड के साथ तो ये बाहर में जो हम लोग का कैपेसिटर लगे हुए रहेंगे, उसको वो शॉर्ट बताएगा। यदि कोई आईसी इंटरनली शॉर्ट हो जाती है तो वो तो आईसी के बाहर में जो कैपेसिटर लगे हैं, वो शॉर्ट बताएगी। आप बाहर लगे हुए आईसी को चेक करेंगे तो बीप की आवाज़ सुनाई देगी, दूसरे पॉइंट में भी बीप की आवाज़ सुनाई देगी। पॉइंट के ऊपर बीप पे <clears throat> दे अगर आपको कैपेसिटर को चेक करो, करोगे तो वो कैपेसिटर को हम लोग को इससे क्या करना होगा, बीप देगा तो इसको हमको रिमूव करना होगा पीसीबी से, और रिमूव करने के बाद इसको बाहर निकाल के हम लोग चेक करेंगे। तो यदि वो सही निकले तो इसका जो दो पॉइंट है पीसीबी में, इस पॉइंट को हम लोग चेक करेंगे। तो यहाँ पे यदि बीप देता है तो हम लोग का अंदर में जो आईसी है वो शॉर्ट है। यहाँ पर जब ये शॉर्ट निकलता है तो आईसी के अंदर के जो लाइन है वो शॉर्ट बना देता है। आईसी के सामने बहुत सारे कैपेसिटर अगर दोनों साइड से बीप दे तो वो आईसी को शॉर्ट बना देती है। चौथा तो सबसे बड़ा कारण है, चौथा जो सबसे बड़ा कारण है वो है वाटर डैमेज। हम लोग का आईसी के अंदर छोटा छोटा बॉल होता है, वो यदि इसके अंदर पानी चल जाता है तो पानी कंडक्टर सुचालक का काम करता है, तो फिर वो इंटरनली शॉर्ट बना देता है।
आईसी के अंदर जो बॉल है, जितने भी बॉल के अंदर पानी और मॉइस्चर हो तो वह शॉर्टिंग करेगा, क्योंकि पानी जो है कंडक्टर का काम करता है और पानी एक सुचालक है तो वह अंदर शॉर्टिंग बनाएगा। जब तक पानी सूखेगा नहीं तब तक शॉर्टिंग बनाए रखेगा। ये भी एक बड़ा कारण होता है तो <clears throat> उसका एक सॉल्यूशन है, उसको आपको सुखाना पड़ेगा। दूसरा, अगर कोई दिन, कई दिनों दिनों और महीनों तक यदि बॉल के अंदर में रस्ट, मॉइस्चर, मिनरल्स पार्टिकल जम जाते हैं तो वो भी एक फॉल्ट बना देता है और शॉर्टिंग का काम करता है। इस प्रकार के मोबाइल को तो इस प्रकार के मोबाइल को आपको थिनर या पेट्रोल से क्लीन करना होगा और बॉल के बीच कंडक्टर का जो काम कर रहा है वह निकल जाएगा क्लीन करने के बाद और फॉल्ट ठीक हो जाएगा। इस तरह से हम लोग जाने चार डैमेज के बारे में। पहला जो है कैपेसिटर, यदि इंटरनली शॉर्ट है तो पैरेलल में जितने भी लगे हुए कैपेसिटर है वो शॉर्ट हो जाएगा, जिसमें हम लोग को मोबाइल शॉर्ट बताएगा। दूसरा जो है डायोड, डायोड यदि इंटरनली शॉर्ट हो जाएगा तो उसमें भी हम लोग का मोबाइल शॉर्ट बताएगा। आईसी, आईसी यदि इंटरनली ये शॉर्ट हो जाएगा तो आईसी यदि इंटरनली शॉर्ट हो जाता है और आईसी को हम लोग आईसी के बाहर में जो कैपेसिटर लगा हुआ है उसको रिमूव करते हैं, ठीक निकलता है, उसका पॉइंट पे चेक करते हैं, दोनों पॉइंट में यदि शॉर्ट बताता है तो वो आईसी के अंदर का सर्किट का बॉल को वो शॉर्ट किया है। और चौथा जो है वाटर डैमेज, वाटर के कारण जो अंदर में रस्ट, मिनरल जो भी मॉइस्चर जमा हुआ है उसके कारण भी होता है। तो चार हम लोग चीज़ जाने। यदि मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, जिसमें आपको मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching. धन्यवाद।